हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है Arithmetic Mean या जिसको सामान्तर माध्य कहा गया है। मीन या माध्य क्या होता है? माध्य यानी कुछ हमें संख्याएँ दी हुई हैं और उनका औसत हम निकालते हैं, और औसत निकालने की सामान्य रूप से हम क्या करते हैं कि औसत के लिए हम दिए गए मद या जो चर होते हैं उनका पहले हम टोटल करते हैं और कुल जो चर है संख्या, जैसे मान लीजिए हमें दस आंकड़े दिए हुए हैं, दस संख्याएँ दी हुई हैं, तो दस का हम उसमें भाग दे देंगे, हमारा सीधा सा तरीका है, तो वो एक तरह का उनका औसत या माध्य कहलाता है। यानी आंकड़ों के न्यूनतम और अधिकतम मानों के मध्य, लगभग मध्य में औसत का मान सुनिश्चित रहता है और इसी को समांतर माध्य के नाम से जाना जाता है। जैसे कि आपके पास फॉर्मूला आप देख रहे हैं कि समांतर माध्य या arithmetic mean is equal to X bar is equal to sigma X या पदों का मूल्य, एक्स क्या है, दिए गए वेरिएबल्स हैं, और बटे एन, एन यानी कुल मदों की संख्या। अब आता है इसमें डिफरेंट टाइप से हम, जैसे पहले आता है हमारा कि इंडिविजुअल सीरीज़ में। अब इंडिविजुअल सीरीज़ आप किस किसको मानोगे, जैसे आप इसमें देख सकते हैं एग्जाम्पल जो ऊपर दिया हुआ है कि एक हॉस्पिटल है जिसमें कुछ पेशेंट्स हैं, दस पेशेंट लिए हैं और दस पेशेंट्स का जो है वो ब्लड प्रेशर नापा है, एक दो तीन चार ये दस है और दस में से अलग अलग ये इंडिविजुअल इनका ब्लड प्रेशर दे रखा है। तो ब्लड प्रेशर का हमें मीन निकालना है। मीन निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास एन क्या हो गया, capital N is equal to ten, ये संख्या दे रखी है, और नीचे जो ब्लड प्रेशर का मेजरमेंट दे रखा है ब्लड प्रेशर का टेन पेशेंट्स का, तो उसका हम सबसे पहले टोटल करेंगे। तो आप इसमें देख सकते हैं कि टोटल जो है इसका कितना आ रहा है 850, और कुल संख्या हमारे पास कितनी है दस। तो मीन is, mean यानी X bar is equal to sigma X upon N. Sigma क्या होता है, sum total of the variables, यानी कुल मदों की संख्या का टोटल, वो हमारे पास 850 है और ये 10 है हमारे पास संख्या, तो इसका कितना आ गया मीन पिचासी, यानी इसका हम औसत रक्तदाब हम देखेंगे तो वो कितना आएगा इसका 85 एम एम एच जी। इसी तरह से आपको एक और एग्जाम्पल इंडिविजुअल सीरीज में, व्यक्तिगत श्रेणी किसको कहा गया है व्यक्तिगत श्रेणी, यानी जिसमें जैसे आप देखिए हर एक जो ब्लड प्रेशर का मेजरमेंट है वो एक एक ही है, दस पेशेंट है तो ये दस जो संख्या दी हुई है इंडिविजुअल सीरीज, अब दूसरा आंकड़ा आप देख लीजिए कि किसी कक्षा के विद्यार्थियों का जो ब्लड सैंपल लिया, उसमें हीमोग्लोबिन का परसेंटेज निकालना है और उसका मीन निकालना है। हीमोग्लोबिन का परसेंटेज हमें दे रखा है। विद्यार्थियों की संख्या हमें कितनी दे रखी है? पंद्रह। और हीमोग्लोबिन जो है डिफरेंट डाटाज हमें दे रखे हैं, जैसे ए का एट पॉइंट वन है, nine point four, seven point six, eleven point zero, fourteen point zero, nine point seven, eight point six, इस तरह से पंद्रह विद्यार्थियों का दे रखा है हमें। इसका हमें इंडिविजुअल सीरीज़ में अब इनका जो है वो हीमोग्लोबिन परसेंटेज निकालना है। तो इसके लिए हम सीधा सा फॉर्मूला है कि X bar is equal to sigma X upon N. Sigma X हम जानते हैं कि जितने पंद्रह जो स्टूडेंट्स हैं उनका हमने हीमोग्लोबिन का टोटल कर लिया और कुल हमारे पास संख्या कितनी है पंद्रह, तो उसमें पंद्रह का भाग दे देंगे। टोटल हमारे पास आया वन फोर्टी पॉइंट सिक्स, कुल हमारे पास N is equal to fifteen, तो X bar is equal to one forty point six upon fifteen, यानी एवरेज तो जो आया इसका हीमोग्लोबिन का वो कितना आया परसेंटेज नाइन पॉइंट थ्री सेवन। अब दूसरा आता है हमारे पास डिस्क्रीट सीरीज। डिस्क्रीट सीरीज जो है देखिए आप इसमें देख सकते हैं कि खंडित श्रेणी जिसको कहा गया, पहले थी व्यक्तिगत या इंडिविजुअल सीरीज, अब आती है डिस्क्रीट सीरीज जिसमें फ्रीक्वेंसी दी हुई होती है यानी आवृत्ति दी हुई होती है। और सिग्मा एन का मतलब सम टोटल ऑफ फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्तियों के कुल योग जो है वो आएगा इसमें सिग्मा एन। तो आप इसका फॉर्मूला देख सकते हैं कि खंडित श्रेणी में सदैव प्रत्येक चर की आवृत्ति अंकित होती है, यानी जो भी वेरिएबल हमें दिया हुआ है तो उसकी आवृत्ति है एक्स की। और इसका जो फॉर्मूला है वो सिग्मा एफ एक्स। देखिए पहले हमने क्या दिया था इंडिविजुअल सीरीज में सिग्मा एक्स, क्योंकि उसमें फ्रीक्वेंसी नहीं थी। अब इसमें फ्रीक्वेंसी है तो हम क्या करेंगे कि sigma F X upon sigma F, sigma यानी सम टोटल, तो सिग्मा एफ एक्स यानी जो वेरिएबल दिए हुए हैं उसको उसकी फ्रीक्वेंसी से हम मल्टीप्लाई करेंगे और उसमें हम total frequency sigma F X is equal to capital N, इसमें फॉर्मूला वही है, केवल फ्रीक्वेंसी है। इसमें आप देख लीजिए कि इसमें एक एग्जाम्पल जो दे रखा है, जो इसमें भी ब्लड प्रेशर जो है उसका एक दे रखा है कि डिफरेंट मेजरमेंट्स दे रखे हैं ब्लड प्रेशर के, किसी का 140, 170, 100, 120, 180 और नीचे मरीजों की संख्या भाई 140 कितने मरीजों का है, दो का, 170 है चार का, 100 है पाँच का, 120 है दस का। इस तरह से आप देख लीजिए कि पेशेंट्स का ब्लड प्रेशर और कितने पेशेंट का है वो उसकी आवृत्ति हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी। तो अब इसका देखिए हमें सबसे पहले निकालना पड़ेगा सिग्मा एफ एक्स, और सिग्मा एफ एक्स क्या है एफ हमें दे दिया, ये ब्लड प्रेशर का मेजरमेंट दे दिया, और एक ये एक्स और एफ क्या है, मरीजों की संख्या। जैसे 140 जो ब्लड प्रेशर है वो कितने मरीजों का है, दो का, यानी उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, दो। तो हम 140 को दो से मल्टीप्लाई करेंगे और ये उसकी फ्रीक्वेंसी आ गई। इसी तरह से जो डिफरेंट ये दे रखे हैं इनको उसकी उससे मल्टीप्लाई करेंगे और हम इसका सिग्मा एफ एक्स निकालेगा, उसका सम टोटल करके जो आप देख रहे हैं ये सिग्मा एफ एक्स जो है इसमें सिग्मा एफ यानी अब ये जो आवृत्ति दी हुई है उसका भी हम टोटल करेंगे, वो कितनी है चालीस, वो तो उसमें उसका हम भाग दे देंगे तो हमारे पास जो है वो मीन आ जाएगा। वो किस में आएगा, वो डिस्क्रीट यानी खंडित श्रेणी में। ये आ गया हमारा मीन इसमें। दूसरा देखिए एक और आंकड़ा दे रखा है इसमें कि कुछ लोगों में डब्ल्यूबीसी की संख्या है। डब्ल्यूबीसी की संख्या देखिए आपको ये एग्जाम्पल जो है चार हज़ार, पाँच हज़ार, इकतालीस सौ, बावन सौ, सतहत्तर सौ, और कितने लोगों की है, जैसे चार हज़ार पाँच की है, तो ये क्या होगी इसकी आवृत्ति या जिसको फ्रीक्वेंसी कहा है। पाँच हज़ार कितने लोगों की है, यानी पाँच हज़ार की संख्या कितनी बार रिपीट हो रही है, छः लोगों में रिपीट हो रही है, वही रिपीट होना ही उसकी फ्रीक्वेंसी कहलाती है। अब इसका हम क्या करेंगे, सबसे पहले सिग्मा एफ एक्स निकालेंगे, यानी चार हज़ार ये जितने नंबर्स दे रखे हैं दस संख्याएं हैं, अब दस की जो फ्रीक्वेंसी उसके सामने उसको उसको मल्टीप्लाई करेंगे और उसका नीचे जो है वो सम टोटल करेंगे हम, तो वो आ जाएगा हमारे पास सिग्मा एफ एक्स जो इसमें दे रखा है। देखिए कि इकसठ हज़ार सात, ये six one seven five double zero, ये आ गया हमारे पास किसका जो है वो एफ एक्स का। अब सिग्मा एन हमारे पास 93 आ गया। जो लोग हैं जिनकी डब्ल्यू बी सी निकाली उनकी संख्या कितनी है 93। सीधा सा मान है कि X bar is equal to sigma F X upon sigma F या एन, ये भाग दिया हमारे पास, ये आ गया, ये आ गया। तीसरा हमारे पास आता है इसमें मीन फॉर कंटिन्यूस सीरीज, यानी सतत श्रेणी, इतने से इतने, इतने से इतने, जो ग्रुप बना बना के है उसको हम जो है वो कंटिन्यूस सीरीज या सतत श्रेणी कहा जाता है। तो सतत श्रेणी में जब हम माध्य निकालते हैं तो उसके लिए जो है sigma F X upon N वही चीज़ है, इसमें N is equal to sigma F. जैसे आपको ये दे दिया, जैसे ग्रुप दिए हैं कुछ आंकड़ों के ग्रुप दे दिया, जैसे ब्लड प्रेशर का ही मेजरमेंट दे दिया है, साठ से सत्तर के बीच बीपी कितने लोगों का है, चार का, सत्तर से अस्सी के बीच पाँच का, अस्सी से नब्बे के बीच चार का, फिर नब्बे से सौ के बीच चार का। तो इस तरह से देखिए दस दस का ग्रुप बना दिया।
अब ये दस दस का ग्रुप बना दिया और इनकी आवृत्ति कितने कितने लोग होंगे वो उसकी फ्रीक्वेंसी होगी। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे कि ये जो ग्रुप है उसके बीच का मिड पॉइंट निकालेंगे, मध्यमान निकालेंगे और मिड पॉइंट जो निकालेंगे वो क्या करेंगे कि आरंभिक संख्या और अंतिम संख्या, जैसे साठ और सत्तर, तो साठ और सत्तर को जोड़ के उसमें दो का भाग दे दे देंगे तो बीच की संख्या आ जाएगी, जिसको इसमें डी एक्स से दर्शाया गया है। दूसरा, मरीजों की संख्या हमारे पास फ्रिक्वेंसी दे रखी है, तो अब ये हम निकाल लेंगे, सिग्मा एफ डी एक्स भी कह सकते हो इसको, आप सिग्मा एफ एक्स भी कह सकते हो। अब जो मिड पॉइंट निकाला है उसको उसके सामने की फ्रिक्वेंसी से हम मल्टीप्लाई करेंगे या गुणा करेंगे और उसका टोटल निकालेंगे जो हमारे पास आ रहा है टू नाइन सिक्स ज़ीरो, और इसका एन या सिग्मा एफ हमारे पास तीस है। अब इसमें मान रख देंगे हम, आप सिग्मा एफ डी एक्स भी कह सकते हो इसको, और सिग्मा एफ एक्स इसमें दे रखा है। देखिए डी एक्स किसका मान है, मध्य मान है, दोनों संख्याओं के बीच की संख्या, ये इसमें संख्या आ गई है। ये इसके और भी उदाहरण दे रखे हैं। अब देखिए आता है इसके बाद स्टेप डेविएशन या पद विचलन विधि। पद विचलन विधि जो है इसके अंतर्गत जो है वो आपको एक एग्जाम्पल दे रखा है और इसका फॉर्मूला जो है वो X bar is equal to A, A का मतलब होता है यहाँ एज्यूम्ड मीन या कल्पित माध्य, यानी जो आप मिड पॉइंट निकालेंगे जिसको हमने जो कंटिन्यूस सीरीज में ए डी डी एक्स का नाम दिया था या हमने मान लीजिए एम का दे दिया, वो जो मध्यमान है उसमें से किसी एक संख्या को हम क्या मानेंगे, एज्यूम्ड मीन या कल्पित माध्य। तो X bar is equal to A plus sigma F D dash upon N into C. C क्या है यहाँ पे, क्लास इंटरवल, यानी क्लास कौन सी, जैसे साठ से सत्तर के बीच का ग्रुप है, सत्तर से अस्सी है, तो इन दोनों के बीच कितना अंतर है, दस का, तो ये सी क्या हो जाएगा, दस है। तो इसमें देखिए आप सबसे पहले ये जे देखिए ये दिया हुआ है जीरो से ten, ten to twenty, twenty thirty, thirty से फोर्टी, फोर्टी से फिफ्टी, ये एक सीरीज़ दे रखी है कंटिन्यूस सीरीज, जिसमें आपको फ्रीक्वेंसी दे रखी है। सबसे पहले मिड पॉइंट निकालेंगे, पहली और दूसरी संख्या जीरो और दस को जोड़ा, दस में उसमें दो का भाग दिया कितना आ गया पाँच, दूसरा दस और बीस को जोड़ा, दो का भाग दिया पंद्रह, तो इस तरह से मिड पॉइंट निकाल लिया। अब हमने इसमें से किसी एक संख्या को अप्रोक्सीमेटली लोग जो है बीच की संख्या कोई मानते, किसी को भी मान सकते हो आप, जैसे यहाँ पे इन्होंने माना है किसको, ये एम माइनस ए यानी mid point minus A assumed mean is equal to D. इसको क्या कहा गया है? डी कहा गया है। इसने कल्पित माध्य किसको माना है? पैंतीस को। आप पच्चीस भी मान सकते हो तो भी रिजल्ट वही आता है। पैंतीस को इन्होंने मान लिया। पैंतीस एम क्या है इसका? पाँच है। पाँच माइनस पैंतीस, इससे पैंतीस को सब में से माइनस करेंगे इस एम में से। पाँच माइनस पैंतीस, पंद्रह माइनस पैंतीस, पच्चीस माइनस पैंतीस, पैंतीस माइनस पैंतीस जीरो हो ही जाएगा और पैंतालीस माइनस पैंतीस, ये आ गया डी का मान। अब डी में क्या करेंगे आप? क्लास इंटरवल का देखिए डी है और सामान्य संख्या जिसमें दस का भाग क्लास इंटरवल का इन्होंने भाग दे दिया इसमें, तो ये कितना आ गया? माइनस तीन दो एक माइनस वन। इसको फ्रीक्वेंसी से गुणा कर दिया, सामने की जो है फ्रीक्वेंसी इसकी दे ही रखी है, आवृत्ति जो है दस, जैसे माइनस तीस को करेगा तीस आएगा, बारह को करेगा दो से चौबीस आएगा, इस तरह से ये करके सिग्मा जो है वो एफ डी डैश इन्होंने निकाल लिया है। एफ डी डैश का मान कितना आ गया? Minus sixty four. अब इसमें रखेंगे हम तो देखिए एक्स कितना है, X bar is equal to A हमारे पास कितना था, हमने लिया था पैंतीस, एफ डी डैश हमने निकाला है माइनस सिक्सटी फोर है, एन हमारे पास सेवेंटी है, सत्तर ये आवृत्ति जोड़ रखी है और इंटू टेन, क्लास इंटरवल कितना हो गया दस। अब इसका मान कितना आएगा पैंतीस और प्लस आगे की संख्या पहले हल करेंगे पूरी, वो संख्या कितनी आ रही है माइनस कितनी आ गई नाइन पॉइंट फोर, उसको पैंतीस में से माइन कर माइनस कर दिया तो ये कितना आ गया कि sigma X bar is equal to twenty five point eight six, ये मीन है स्टेप डेविएशन या पद विचलन विधि से। तो इस तरह से हम देखिए Arithmetic Mean या समांतर माध्य ज्ञात करते हैं, जिसमें मैंने आज मैंने आपको बताई है। सबसे पहले इंडिविजुअल व्यक्तिगत श्रेणी जिसमें आवृत्ति नहीं दी हुई होती है, दूसरी खंडित या डिस्क्रीट सीरीज जिसमें संख्याएं एक एक होती हैं लेकिन जिसके साथ फ्रीक्वेंसी दी हुई होती है, तीसरी ग्रुप या कंटिन्यूअस सीरीज जो होती है जिसमें मिड पॉइंट निकालना हो, चौथा हो गया जो स्टेप डेविएशन मेथड है जिसमें क्लास इंटरवल के साथ एज्यूम्ड मीन को मानना पड़ता है। Thank you.